Hi everyone, welcome to MSPKnowledge official YouTube channel. और इस वीडियो में हम लोग carbon and it's compound के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पॉसिबल हैं वो सब के सब हम लोग कर रहे होंगे और साथ ही में हम लोग PYQs भी करेंगे। सो, इसीलिए ये एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो तुम लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। हमारे एग्ज़ाम में carbon and it's compound से कोई भी क्वेश्चन इस लेक्चर के बाहर नहीं आने वाला है, तो जितने भी आएंगे तुम्हारे एग्जाम में क्वेश्चंस वो सब के सब इसी लेक्चर से आएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो बिना टाइम वेस्ट करे अब हम लोग ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, what do you mean by covalent bonding. तो कोवलेंट बॉन्डिंग किसे कहते हैं? तो ऐसा बॉन्ड जो इलेक्ट्रॉन की शेयर से बनता हो उसी को हम लोग बोलते हैं कोवलेंट बॉन्ड। मतलब जब इलेक्ट्रॉन शेयरिंग से कोई बॉन्ड बनता है तो उसको हम लोग कोवलेंट बॉन्ड बोलते हैं। तो अब हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं। So carbon share its valence electron with other atoms of a carbon और with atom of different element in order to complete its octet. These shared electron belong to outermost shell of both atoms and in this way both atoms attain the nearest noble gas configuration. This type of bonding is known as covalent bonding. तो इतना बड़ा अगर 3 मार्कर क्वेश्चन आए तब तुम लोग इतना बड़ा लिखना कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करने से एटम्स जो हैं अपने आउटर मोस्ट शेल में ऑक्टेट कंप्लीट करते हैं। ऑक्टेट मतलब 8 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करते हैं। सो, इसी को हम लोग कोवलेंट बॉन्डिंग बोलते हैं। अगर एक मार्क्स के लिए क्वेश्चन आएगा तो तुम लोग लिख सकते हो कि the bond form by sharing of electron is known as covalent bonding. बस इतना भी लिख दोगे तो भी चलेगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain the nature of covalent bond using the bond formation in C S three C L. तो हम लोगों को सी एस थ्री सी एल में कैसे कोवलेंट बॉन्ड बनते हैं वो बताना है। मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है सी एस थ्री सी एल का। यहाँ पे नेचर, नेचर का मतलब ये नहीं है कि इसमें एसिडिक नेचर है और बेसिक नेचर है, ये नहीं पूछा गया है। यहाँ पे हम लोगों को स्ट्रक्चर बनाना है सी एस थ्री सी एल का। तो फिर बनाते हैं। तो कार्बन, कार्बन के आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन रहते हैं, तो 1 2 3 4। हाइड्रोजन, यहाँ पे 3 हाइड्रोजन है, उसके आउटर मोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन रहते हैं, तो यहाँ पे मैंने 3 हाइड्रोजन बना दिया। क्लोरीन, क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, तो 1 2 3 4 5 6 7। तो यहाँ पे तुम लोग देख रहे हो क्लोरीन का भी जो ऑक्टेट है वो कंप्लीट हो रहा है, इसके आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स हो गए। हमारे हाइड्रोजन का भी जो ऑक्टेट है वो कंप्लीट हो रहा है।
एक्चुअली में वो डुप्लेट है, ठीक है। तो हाइड्रोजन ना सिर्फ और सिर्फ अपने आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन चाहता है, उसका डुप्लेट कंप्लीट होता है, इससे वो हीलियम जैसा बन जाता है। और अगर तुम लोग ध्यान से देखो तो यहाँ पे हमारे प्यारे से कार्बन का भी जो ऑक्टेट है वो कंप्लीट हो रहा है, तो हमारा जो कार्बन भी है वो स्टेबल हो गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये रहा। तुम लोगों को यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना था। सो आई होप तुम लोगों को सारी की सारी बातें क्लियर हो गई हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what would be electron dot structure of carbon dioxide which has molecular formula CO2। तो यहाँ पे हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है, तो बनाते हैं। कार्बन, कार्बन के आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन रहते हैं, तो हम लोग चार डॉट रिप्रेजेंट कर देंगे। और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसे दो और इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। सो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, और यहाँ पे भी दूसरा ऑक्सीजन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। अब तुम लोग देख रहे हो कि यहाँ पे ऑक्सीजन का जो ऑक्टेट है वो कंप्लीट हो रहा है और यहाँ पे हमारे कार्बन का भी जो ऑक्टेट है वो कंप्लीट हो रहा है। तो यही है electron dot structure of C O two. देखो तुम लोग इसको कुछ इस तरीके से लिख सकते हो, C O double bond O और यहाँ पे दो लोन पेयर, दो इलेक्ट्रॉन का एक लोन पेयर बनता है। तो इस पूरे स्ट्रक्चर में फोर लोन पेयर्स हैं। लोन पेयर्स वो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो बॉन्ड बनाने में यूज़ नहीं होते हैं। तो ये हो गया लोन पेयर। तो यहाँ पे डॉट स्ट्रक्चर बनाना था तो तुम लोग ये वाला बनाना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया ये। एक मिनट का एक छोटा सा ब्रेक है, तुम लोगों को एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देनी थी। तुम लोगों को पता ही है कि सैम्पल पेपर सॉल्व करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसलिए मैंने फाइव सैम्पल पेपर वीडियोस की लिंक डाल रखी है डिस्क्रिप्शन में, तो तुम लोग इसको ज़रूर से चेक कर लेना। एग्ज़ाम से पहले तुम लोग ये वीडियो कभी भी देख लेना, क्योंकि सैम्पल पेपर सॉल्व करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एटलीस्ट तुम लोगों को फाइव सैम्पल पेपर सॉल्व करनी ही करनी है और वो मैंने करवा रखे हैं। बस तुम लोगों को कभी भी जब भी टाइम मिले तुम लोगों को ये वीडियोज़ देख लेनी है। टू एक्स की स्पीड से देखना काफ़ी फास्ट हो जाएगा। और हाँ, मुझे ये भी पता है कि तुम लोगों को हर चैप्टर से कुछ टॉपिक वाइज ही डाउट रहते हैं। जैसे तुम लोग हमेशा कंफ्यूज हो जाते हो कि फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल कब यूज़ करें और फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल कब यूज़ करें। तो इसके लिए मैंने magnetic effect of electric current के जितने भी रूल्स होते हैं उनको एक शॉट में कंप्लीट करवाया है विथ क्वेश्चन। तो तुम लोग ये वाला वीडियो भी देख सकते हो, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रखी है। ये 40 मिनट की क्लास थी, तो अगर तुम लोग टू एक्स की स्पीड से देखोगे तो 20 मिनट्स में तुम लोगों के सारे रूल्स विथ क्वेश्चन एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। और हाँ, अगर तुम लोगों को मोनो हाइब्रिड और डाई हाइब्रिड के क्वेश्चन करने में प्रॉब्लम होती है तो तुम लोग एक और वीडियो देख लेना, इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। इसमें मैंने मोनो हाइब्रिड और डाई हाइब्रिड के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करें ये बताया हुआ है और बहुत सारे क्वेश्चन भी करवाए हुए हैं, तो तुम लोग इसको भी देख सकते हो।
और एक और बात, अगर तुम लोगों को ELECTRICITY के क्वेश्चन करने में दिक्कत होती है तो इसके लिए भी मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखा है। तो मैंने बेसिक से समझाया है कि कैसे तुम लोग ELECTRICITY के क्वेश्चन सॉल्व करो। तो वीडियो काफ़ी लंबा था क्योंकि मुझे बेसिक से समझाना पड़ा, मतलब जिसको एकदम से नहीं पता है कि ELECTRICITY के न्यूमेरिकल सॉल्व कैसे करें तो वो इस वीडियो को ज़रूर देखें। इससे तुम लोगों को ELECTRICITY के न्यूमेरिकल सॉल्व करने आ जाएंगे। ये मेरी गारंटी है कि इस वीडियो के बाद तुम लोग सारे ELECTRICITY के क्वेश्चन कर सकते हो। और हाँ, अगर क्लासेस ओपन होने में कोई प्रॉब्लम आ रही है या फिर तुम लोगों से कोई पासवर्ड पूछ रहा है तो तुम लोग पासवर्ड यूज़ कर सकते हो MSPK10। इससे ये सारे के सारे क्लासेस फ्री में ओपन हो जाएंगे, तुम लोगों को अपनी एंड से कुछ पे नहीं करना है। तो ये सारी के सारी इन्फॉर्मेशन थी, तो तुम लोग इसको भी चेक कर लेना। और तुम लोग प्लीज़ से कमेंट करके ज़रूर मुझे बताया करो कि तुम लोगों को और क्या चाहिए। मुझे लगा तुम लोगों को टॉपिक वाइज प्रॉब्लम होती है तो इसलिए मैंने टॉपिक वाइज वीडियो बना दिया है। और तुम लोग बताओ कि तुम लोगों को किन किन चीज़ों में प्रॉब्लम होती है, तो मैं ज़रूर से उस पर एक वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। स्ट्रेटेजीज वीडियोस आ रहे हैं, बस थोड़ा सा तुम लोग वेट कर लो। और हाँ, जैसा कि तुम लोगों को पता ही है कि अनअकैडमी में बहुत सारे टेस्ट होते रहते हैं और टेस्ट एक अच्छा वे है अपनी प्रिपरेशन चेक करने के लिए, तो तुम लोग इन टेस्ट को भी दिया करो। अगर तुम लोगों की रैंक अच्छी आती है तो तुम लोगों को 100% स्कॉलरशिप तक मिल जाएंगे। बस इनरोल करते वक्त कोड यूज़ करना MSPK10, इससे तुम लोग फ्री में टेस्ट में इनरोल हो पाओगे। और साथ ही में अगर तुम लोग सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हो तो ये काफ़ी अच्छा टाइम है क्योंकि अनअकैडमी में अभी बहुत सारे ऑफर चल रहे हैं, तो तुम लोग सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो। बस कोड यूज़ करना MSPK10, इससे तुम लोगों को उस टाइम पे जितने भी डिस्काउंट मिल रहे होंगे, इवन एक्स्ट्रा 10-20% डिस्काउंट, वो भी तुम लोगों को मिल जाएंगे। तो इसी के साथ हम लोगों की इन्फॉर्मेशन ख़त्म होती है। अब हम लोग वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, carbon, a group of 14 element in periodic table is known to form compounds with many element. Write the example of compound formed with chlorine and oxygen. तो हम लोगों को इस क्वेश्चन में कार्बन के कंपाउंड बनाने हैं, मतलब कार्बन का फॉर्मूला बताना है जब वो क्लोरीन के साथ कंबाइन होगा या फिर जब वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होगा। तो जब भी तुम लोगों को कंपाउंड बताना हो तो इसको निकालने के लिए एक ट्रिक होती है। तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं कि कौन से दो एलिमेंट जो हैं वो कंबाइन होने वाले हैं। तो कार्बन कंबाइन होने वाला है किसके साथ, क्लोरीन के साथ, तो हम लोगों ने क्लोरीन लिख दिया। अब उसके नीचे हम लोग उसकी वैलेंसी लिख देते हैं। तो कार्बन, कार्बन की वैलेंसी 4 होती है, क्लोरीन, क्लोरीन की वैलेंसी 1 होती है। वैलेंसी मतलब उसको कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। इलेक्ट्रॉन गेन करना है, लूज करना है, फिर शेयर करना है, मतलब क्या करे जिससे कि उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए, उसी को उसकी वैलेंसी बोलते हैं। सो, फिर हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, तो सी सी एल फोर, तो जब कार्बन क्लोरीन के साथ कंबाइन करेगा तो बनाएगा सी सी एल फोर।
इसको हम लोग बोलते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड। तो इसका राइट आंसर हो गया ये। जब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा तो पहले तो लिखेंगे कि कौन से दो एलिमेंट कंबाइन होने वाले हैं, तो कार्बन विथ ऑक्सीजन, कार्बन की वैलेंसी 4, ऑक्सीजन की वैलेंसी 2, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो सी टू ओ फोर, तो अब ये तो कट सकता है, तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो आंसर आ गया सी ओ टू। तो कार्बन जब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है तो बनाएगा सी ओ टू, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। सो ऐसे क्वेश्चन तुम लोगों के एग्जाम में आएंगे कि तुम लोगों को बताना होगा कि ये एलिमेंट इस एलिमेंट से कंबाइन करेगा तो क्या फॉर्म करेगा। मान लो मैं तुम लोगों को एक रैंडम सा एग्जाम्पल समझाती हूँ। तो कोई एक्स एलिमेंट है जो वाई एलिमेंट के साथ कंबाइन करेगा, तो एक्स की वैलेंसी 3 है और वाई की वैलेंसी 4 है, तो जब ये कंबाइन करेंगे तो कौन सा फॉर्मूला बनाएंगे, सो एक्स फोर वाई थ्री। मतलब सबसे पहले तुम लोगों को एलिमेंट लिखना है, उसके बाद उसकी वैलेंसी लिख देनी है, उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देना है, सिंपल है। सो तुम लोग देख रहे हो, तो यही उसका आंसर था सी सी एल फोर और सी ओ टू। वहाँ पे क्वेश्चन में इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने को नहीं बोला था, तो तुम लोग स्ट्रक्चर नहीं बनाओगे तो भी चलेगा, मैं बस बताने के लिए यहाँ पे स्ट्रक्चर डाल दी हूँ कि वो दिखते कैसे हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है why are covalent compound volatile in nature with low boiling and low melting point. तो हमें बताना है कि जो कार्बन कंपाउंड है वो वोलेटाइल क्यों होते हैं। वोलेटाइल मतलब कि वो आसानी से उड़ जाते हैं। मतलब तुम लोग देखे होगे अगर कोई भी चीज़ तुम लिखते हो, स्पिरिट लेते हो या फिर सैनिटाइज़र, अगर तुम लोग हाथ में सैनिटाइज़र लेते हो तो कुछ देर बाद वो सैनिटाइज़र उड़ जाता है और थोड़ा ठंडा ठंडा महसूस भी कराता है। तो इसी को हम लोग वॉलेटाइल बोलते हैं कि वो आसानी से उड़ जाते हैं। तो क्यों कार्बन कंपाउंड जो है वॉलेटाइल होते हैं with low boiling and low melting point. अब देखो वॉलेटाइल क्या होता है। अच्छा ये बताओ, देखो तुम लोगों को ये बात पता है कि कोई भी दो मॉलिक्यूल उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है तो मूव नहीं कर पाते, अपनी ही जगह पे वाइब्रेट करते हैं, और इन सबको क्या बोलते हैं, सॉलिड। तो सॉलिड में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है तो वो अपनी जगह पे वाइब्रेट करते हैं, मूव नहीं करते हैं। यही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा सा कम हो जाए तो वो अपनी जगह पे मूव करना शुरू कर देते हैं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह मूव करना शुरू कर देते हैं, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिक्विड फेज। और यही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एकदम वीक हो जाए तो ये रैंडम मूव करना शुरू कर देते हैं, इसको क्या हम लोग बोलते हैं, गैसियस फेज। तो गैसियस फेज में बहुत कम जो है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है। तो एक्चुअली में इसका आंसर हम लोगों को यहीं से मिल जाता है कि ये वॉलेटाइल इसलिए होते हैं क्योंकि इनमें वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, तो इस वजह से जो कार्बन कंपाउंड है वो वॉलेटाइल होते हैं। Covalent compounds have low melting and low boiling point due to small intermolecular force of attraction.
between atoms. तो इनके बीच में, दो मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काफ़ी कम रहता है, इस वजह से वो वॉलेटाइल भी होते हैं, लो मेल्टिंग पॉइंट भी होता है, लो बॉइलिंग पॉइंट भी होता है। सो आई होप तुम लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। State the valency of each carbon atom. तो यहाँ पे हम लोगों को अल्केन की वैलेंसी बतानी है और अल्काइल की वैलेंसी बतानी है। सबसे पहले तुम लोग वीडियो पॉज करो और खुद आंसर दो, ठीक है। तो अगर तुम लोगों ने वीडियो पॉज किया होगा तो दोनों का आंसर फोर फोर ही है, दोनों के दोनों कार, कार्बन कंपाउंड है तो इनकी वैलेंसी फोर होती है। ये काफ़ी ज़्यादा मतलब स्टूपिड क्वेश्चन था, मैंने इसलिए रखा कि कोई बच्चा कंफ्यूज ना हो। चाहे कार्बन अल्केन मतलब चाहे सिंगल बॉन्ड बनाए या फिर कार्बन जो है वो ट्रिपल बॉन्ड बनाए, उसकी वैलेंसी चार ही रहती है। देखो चार बॉन्ड बना रहा है ना, तो मतलब उसकी वैलेंसी चार है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करें। ये काफ़ी थोड़ा सा सिली टाइप का क्वेश्चन था। Covalent compounds are generally poor conductor of electricity, why? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर तुम लोग प्री बोर्ड दिए होगे तो तुम लोगों को पता होगा, ऑलमोस्ट ये हर सैम्पल पेपर में आता जाता रहता है ये क्वेश्चन। तो बताओ जो कोवलेंट कंपाउंड है वो पुअर कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY क्यों होते हैं? तो इसका रीज़न यही है कि उनके पास कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं रहते हैं, तो they have no free electrons, तो इस वजह से वो ELECTRICITY कंडक्ट ही नहीं कर पाते हैं। आप फ्री इलेक्ट्रॉन्स बोल दो या फिर आयंस बोल दो, दोनों सही हैं। तो उनके पास कोई फ्री इलेक्ट्रॉन या फिर आयन नहीं रहता है जो ELECTRICITY कंडक्ट करवाए, तो इसीलिए वो पुअर कंडक्टर रहते हैं। और देखो ये PYQ भी है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Covalent compounds are poor conductor of electricity because covalent compounds are formed by sharing of electron between atoms. So they don't have any free electron that require for electricity transfer. So इस वजह से they are bad conductor.
एक मिनट का एक छोटा सा ब्रेक है, तुम लोगों को इन्फॉर्मेशन देनी थी कि हम लोग इसी तरह हर एक चैप्टर के Most Important Question करेंगे, तो इसलिए अगर तुम लोगों ने अभी तक वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर लेना। और साथ ही में तुम लोगों को ऑफलाइन सैम्पल पेपर सॉल्व करना ही है, इससे तुम लोगों को टाइम मैनेजमेंट सीखने को मिलता है। तो ऑफलाइन से तीन चार सैम्पल पेपर ज़रूर से सॉल्व कर लेना विथ प्रॉपर टाइम लिमिट। और इसके लिए तुम लोग कोई भी बुक ले सकते हो। तो सवाल पब्लिशर की एक बुक आती है थर्टी सिक्स सैम्पल पेपर करके है, उसमें क्या होता है हर एक सब्जेक्ट के सैम्पल पेपर एक ही साथ दिए रहते हैं, तो तुम लोगों को हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग बुक नहीं खरीदनी पड़ती है, तो इस वजह से ये काफ़ी चीप पड़ता है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तुम लोग इस बुक को भी चेक कर सकते हो। सैम्पल पेपर काफ़ी अच्छे हैं और एग्ज़ाम से पहले दो तीन सैम्पल पेपर ज़रूर से सॉल्व कर लेना, वो भी ऑफलाइन में। और तुम लोग कोशिश करना कि जब तुम लोग सैम्पल पेपर दो तो उसी टाइम में दो जिस टाइम में तुम लोगों को एग्ज़ाम देना है, इससे तुम लोगों की बायोलॉजिकल क्लॉक मेंटेन रहेगी। तो इसी के साथ ये इन्फॉर्मेशन एंड होती है। अब हम लोग वापस क्वेश्चन करना स्टार्ट कर देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, diamond is a poor conductor of electricity while graphite is a good conductor, assign reason. तो डायमंड जो है पुअर कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY है, बट ग्रेफाइट जो है अच्छा कंडक्टर है, ऐसा क्यों है? तो इसका रीज़न ये है कि जो डायमंड है ना उसके स्ट्रक्चर में कार्बन चार बॉन्ड बनाता है विथ अदर कार्बन एटम। तो इसको हम लोग डायमंड का स्ट्रक्चर बोलते हैं, ये थ्री डी स्ट्रक्चर रहता है। पर ग्रेफाइट में क्या होता है, कार्बन जो है सिर्फ और सिर्फ तीन बॉन्ड बनाता है विथ अदर कार्बन। अब देखो यहाँ पे कार्बन ने चार बॉन्ड बना दिए और उसके वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन थे और चारों के चारों यूज़ हो गए बॉन्ड बनाने में। बट यहाँ पे, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है क्योंकि उसके वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन थे तो तीन यूज़ हो गए, एक इलेक्ट्रॉन अभी बचा हुआ है और वो एक इलेक्ट्रॉन ही ELECTRICITY कंडक्ट करवाता है। So in structure of diamond all four valence electron of carbon are involve in formation of covalent bond, thus no free electrons are available. Whereas in graphite structure, three electrons in the valence shell of carbon are involved in covalent bond formation and fourth electron is free to move और यही इलेक्ट्रॉन ELECTRICITY कंडक्ट करवाता है। So therefore graphite is a good conductor of electricity. ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। ये ELECTRICITY वाला क्वेश्चन और कोवलेंट कंपाउंड के लो मेल्टिंग और लो बॉइलिंग पॉइंट क्यों होते हैं, ये वाला क्वेश्चन, ये दोनों आएंगे ही आएंगे, तो इसको तुम लोग अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why do diamonds have high melting point. तो डायमंड्स की जो मेल्टिंग पॉइंट है वो हाई क्यों रहती है? इसका रीज़न ये है कि जो डायमंड का जो स्ट्रक्चर रहता है वो रिजिड थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर रहता है, इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहता है, तो इसलिए उसकी जो मेल्टिंग पॉइंट है वो भी ज़्यादा हो जाती है। Diamond has giant structure that consists of carbon atom in which each carbon atom is bounded to four other carbon atom forming a rigid three-dimensional network structure. तो ये इम्पॉर्टेंट है, rigid three dimensional network structure तुम लोग लिखोगे और यही रिस्पॉन्सिबल रहता है हार्डनेस के लिए। अब देखो कोई चीज़ हार्ड है तो उसको तोड़ने में ज़्यादा पावर लगेगी, इसलिए इनकी जो मेल्टिंग पॉइंट है वो भी हाई रहती है। So lot of energy required to break the network of strong covalent bond, that's why it has high melting point. So I hope तुम लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the main factor that enable carbon to form a large number of compound. तो कार्बन इतना वर्सेटाइल क्यों है, मतलब कि वो इतना ज़्यादा लार्ज अमाउंट में क्यों है? तो इसके दो रीज़न है, पहला हो गया कैटिनेशन और दूसरा हो गया टेट्रावेलेंसी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी तुम लोग एकदम अच्छे से याद कर लोगे। सो फर्स्ट रीज़न हो गया कैटिनेशन। कैटिनेशन मतलब सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी, तो आपस में ही लिंक करके बॉन्ड बनाने को हम लोग बोलते हैं कैटिनेशन, और ये प्रॉपर्टी कार्बन बहुत अच्छे से शो करता है। The tendency of carbon to form chain of identical atom is known as catenation.
कार्बन फॉर्म्स, ओके ये फॉर्म्स हैं, forms long chain of combining with other carbon atom through covalent bond. तो कार्बन कार्बन के साथ ही कंबाइन करके एक लॉन्ग चेन बहुत बड़ा सा स्ट्रक्चर बना सकता है, इसी को हम लोग कैटिनेशन बोलते हैं। और दूसरा रीज़न ये है कि कार्बन की जो वैलेंसी है वो फोर है, तो कार्बन टेट्रावेलेंट है। टेट्रावेलेंट मतलब उसकी वैलेंसी चार है। It has four valence electron, so it can forms four covalent bond with four different atom और double bond with single and triple bond with other. This tendency help carbon to form a large number of compound. तो इसकी वजह से वो कार्बन बहुत ज़्यादा कंपाउंड बना सकता है। ये तुम लोग अच्छे से याद कर लोगे। पहला हो गया कैटिनेशन, सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी, और दूसरा हो गया कि कार्बन टेट्रावेलेंट है, उसकी वैलेंसी चार है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the formula and electron dot structure of cyclopentane. तो हम लोगों को साइक्लोपेंटेन का फॉर्मूला बताना है और इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बताना है। तो साइक्लोपेंटेन का फॉर्मूला क्या होगा? देखो पेंटेन है, इसके अंदर फाइव कार्बन है और ऊपर से वो साइक्लो है। तो देखो साइक्लो का जो फॉर्मूला रहता है वो कुछ इस तरीके से रहता है, C N H two N, एकदम सेम अल्कीन वाला फॉर्मूला रहता है, बट यहाँ पे साइक्लो है, ये रिंग स्ट्रक्चर रहते हैं। तो इसका जो फॉर्मूला निकल के आ जाएगा वो हो जाएगा सी फाइव एच टेन। अब हम लोग इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बना लेते हैं। तो यहाँ पे फाइव कार्बन है, तो five one two three four five, और हर का चार एटम्स बना देंगे क्योंकि इसमें चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो one two three four, one two three four, फिर वन टू थ्री फोर। अब हम लोग हाइड्रोजन ऐड कर देंगे, तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन। सो हाइड्रोजन बनाने के बाद हम लोग सबको कंबाइन कर देंगे। तो देखो ये कार्बन है, ये कार्बन, अ, कुछ इस तरीके से बॉन्ड बनाएगा, ये एक इलेक्ट्रॉन इसका ले लेगा और कुछ इस तरीके से, तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। One two three four five six seven eight, तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। उसी तरीके से ये वाला कार्बन, तो ये कुछ अपना इस तरीके से ऑक्टेट कंप्लीट करेगा। तो मेरा वाला डायग्राम कुछ खास अच्छा नहीं बना है। तो देखो इस कार्बन के भी ऑक्टेट कंप्लीट हो रहे हैं, one two three four five six seven eight. तो एक्चुअली में हम लोग अच्छे वाले डायग्राम की तरफ मूव कर लेते हैं। एग्जाम में आएगा तो तुम लोग पहले हो सके पेंसिल से बनाना, अगर तुम लोगों के पास टाइम ज़्यादा हो, वरना तुम लोग ऐसा भी बना दोगे तो भी चलेगा। सो, ये वाला कुछ अच्छा डायग्राम दिख रहा है। तो यहाँ पे देखो हर एक कार्बन, हर एक कार्बन जो है उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है। तो one two three four five six seven eight, तो ये हो गया साइक्लोपेंटेन का स्ट्रक्चर। ये वाला स्ट्रक्चर भी साइक्लोपेंटेन है, पर ये बॉन्ड वाला स्ट्रक्चर है। क्वेश्चन में पूछा था इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, तो तुम लोगों को ये वाला स्ट्रक्चर बनाना है, ये नहीं बनाना है। ये तो बस समझाने के लिए दिया हुआ है। आई होप तुम लोगों को क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है carbon is versatile element, give reason. तो कार्बन जो है वर्सेटाइल क्यों है, मतलब इतना ज़्यादा क्यों पाया जाता है? तो इसके दो रीज़न थे, वही कैटिनेशन और टेट्रावेलेंसी। सेकंड क्वेश्चन है explain the structural difference between saturated and unsaturated hydrocarbon with two example. तो तुम लोगों को बताना है कि सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड कार्बन में क्या डिफरेंस है। तो सैचुरेटेड, सैचुरेटेड में सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट रहते हैं, अनसैचुरेटेड में डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट रहते हैं। अभी मैं प्रॉपर आंसर दिखा दूंगी। थर्ड है what is functional group, write example of four different functional group. देखो फंक्शनल ग्रुप तुम लोगों के सिलेबस पे नहीं है, बट फिर भी तुम लोगों को थोड़ा बहुत जानना ही है क्योंकि सैम्पल पेपर में ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं जिसमें फंक्शनल ग्रुप है, तो इसलिए थोड़ा बहुत ज़रूर पढ़ के जाना एग्जाम में। सो कार्बन इतना वर्सेटाइल इस वजह से है क्योंकि it show the property of catenation और जो है वो टेट्रावेलेंट है, तो ये दोनों ज़रूर लिख लेना तुम लोग। कैटिनेशन और टेट्रावेलेंसी ही रिस्पॉन्सिबल हैं उसके वर्सेटाइल नेचर पे। वर्सेटाइल मतलब इतना ज़्यादा अमाउंट में वो पाया जाता है। सेकंड है saturated hydrocarbon contain single bond. उसी तरीके से अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन उनमें एटलीस्ट एक डबल बॉन्ड या फिर एक ट्रिपल बॉन्ड होता है। थर्ड क्वेश्चन था फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं। तो functional group is a atom और group of atom join in a specific manner which is responsible for a characteristic and chemical properties of organic compound. तो वो ना फंक्शनल ग्रुप में एटम्स कुछ स्पेसिफिक मैनर में ज्वाइन होते हैं और हर एक फंक्शनल ग्रुप की एक उसकी अपनी ही केमिकल प्रॉपर्टीज़ रहती हैं। Example alcohol, aldehyde, carboxylic acid और कीटोन। इतना ही तुम लोगों को फंक्शनल ग्रुप के बारे में जानना है। और थोड़ा सा बहुत नोमेनक्लेचर अगर तुम लोग मतलब नेमिंग सीख ले रहे हो तो वेल एंड गुड है। मैं अभी तुम लोगों को बता दूंगी। अगर तुम लोग ये वीडियो देख रहे हो तो ये वीडियो इनफ है, इससे बाहर carbon and it's compound के कोई भी क्वेश्चन नहीं आएंगे। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगर तुम लोगों को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो थोड़ा सा वीडियो पीछे करो और फिर से देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the molecular formula of following compounds and draw their electron dot structure. तो हम लोगों को इन सब का मॉलिकुलर फार्मूला लिखना है और इनका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है। तो इथेन, इथ वर्ड हम लोग यूज़ करते हैं दो कार्बन के लिए, तो यहाँ पे दो कार्बन है और एन है, ई एन ई है, मतलब ये अल्केन है, तो सबके सब जो है सिंगल बॉन्ड है। तो यहाँ पे दो कार्बन है और दोनों के दोनों सिंगल बॉन्ड है, तो ये हो गया इथेन का फॉर्मूला। अब इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे, तो कार्बन, कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन बना लिया हम लोगों ने, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। उसके बाद हम लोगों ने हाइड्रोजन बना लिया, तो हाइड्रोजन एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे देख रहे हो हाइड्रोजन का डुप्लेट कंप्लीट हो जा रहा है हर एक हाइड्रोजन का, यहाँ पे टोटल तीन हाइड्रोजन है, और कार्बन का जो है वो ऑक्टेट कंप्लीट हो जा रहा है, यहाँ से जाएगा। थोड़ा सा तुम लोग थोड़ा सफाई के साथ बनाना।
तो ये हो गया इथीन का स्ट्रक्चर। अब हम लोग बात करते हैं इथीन की। तो ये हो गया इथीन का स्ट्रक्चर, कुछ इस तरीके से होता है, यहाँ पे डबल बॉन्ड बनता है। तो ये हो गया इथीन का स्ट्रक्चर। और इथाइल का क्या हो गया, ये कुछ इस तरीके से होगा, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड बनता है। तो मैं वीडियो पॉज करके इनका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बना देती हूँ, वरना टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। सो ये हो गया इथीन का स्ट्रक्चर। देखो यहाँ पे दो बॉन्ड बनेंगे, डबल बॉन्ड है इसलिए चार इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होगी। सो ये हो गया इथेन का स्ट्रक्चर। उसी तरीके से अगर हम लोग इथाइल का स्ट्रक्चर बनाएं तो यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड बन रहा है, तो यहाँ पे टोटल छः इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होगी। तो ये इस कार्बन का हो गया, और अगर मैं दूसरा कार्बन बनाऊँ तो ये हो गया दूसरा कार्बन। अब हम लोग हाइड्रोजन बना देंगे, तो ये एक हाइड्रोजन हो गया और एक ये दूसरा हाइड्रोजन हो गया। हाइड्रोजन का डुप्लेट कंप्लीट हो रहा है, और यहाँ पे कार्बन का, इस वाले कार्बन का देखो ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है। Three three six seven eight, इस वाले कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। उसी तरीके से इस वाले दूसरे वाले कार्बन का भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। तो ये हो गया स्ट्रक्चर और ये हो गए उनके बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। सो इस क्वेश्चन में यही बताना था। आई होप तुम लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is meant by isomers? Draw the structure of two isomers of butane. Butane मतलब C four H ten. Explain why we can not have isomer of first three members of alkane series. तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग कि आइसोमर्स क्या होते हैं। तो आइसोमर्स ना एक कंपाउंड होते हैं जिनके डिफरेंट स्ट्रक्चर होते हैं बट उनके फॉर्मूले सेम रहते हैं। मतलब ऐसे कंपाउंड जिनके फॉर्मूले सेम हो पर उनका स्ट्रक्चर अलग अलग हो तो उनको हम लोग आइसोमर्स बोलते हैं। अभी मैं प्रॉपर तुम लोगों को डेफिनेशन बता दूंगी। सेकंड क्वेश्चन था draw the two isomers of butane. तो हम लोगों को दो आइसोमर बताने हैं ब्यूटेन के। तो ब्यूटेन को हम लोग क्या कुछ इस तरीके से अरेंज कर सकते हैं, ये हो गया। तो एक हो गया स्ट्रेट चेन, इसको हम लोग नॉर्मल ब्यूटेन बोलते हैं। नॉर्मल मतलब कि वो स्ट्रेट चेन है। तो ये हो गया ब्यूटेन। उसी तरीके से क्या मैं इसको इस तरीके से कुछ लिख सकती हूँ, इसको हम लोग बोलते हैं आइसोब्यूटेन। अगर सेकंड कार्बन कंपाउंड पे अगर कोई ब्रांच लग जाता है तो हम लोग वर्ड यूज़ करते हैं आइसो। तो ये हो गया आइसोब्यूटेन। तो ये दोनों, ये दोनों स्ट्रक्चर, इन दोनों स्ट्रक्चर में दोनों का फॉर्मूला सी फोर एच टेन है, पर इनका जो स्ट्रक्चर है वो अलग-अलग है। तो इसीलिए ये दोनों के दोनों क्या है, आइसोमर्स हैं। सो सेकंड पार्ट हम लोगों को कंप्लीट हो गया। थर्ड पार्ट बोल रहा है explain why we can not have isomers of first three member of alkane. तो हम लोग first three members of alkane के क्यों आइसोमर्स नहीं हो सकते हैं? तो इसका आंसर काफ़ी सिंपल है। मान लो तुम्हारे पास एक कार्बन है फर्स्ट मेंबर तो अल्केन का कार्बन होता है, सिंगल कार्बन, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मीथेन बोलते हैं। तो ये फर्स्ट मेंबर है। क्या अब हम लोग इसको कुछ अलग तरीके से लिख सकते हैं जिसकी वजह से इसका स्ट्रक्चर बदल जाए? नहीं लिख सकते हैं। उसी तरीके से हमारे पास दो कार्बन है, तो दो कार्बन को कुछ अलग तरीके से लिख सकते हैं, ब्रांचिंग ब्रांचिंग बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। क्या इसको इस तरीके से लिख देंगे? ये दोनों के दोनों सेम ही स्ट्रक्चर हैं। उसी तरीके से थ्री कार्बन है, थर्ड मेंबर, तो थर्ड मेंबर को भी कुछ अलग तरीके से नहीं लिख सकते हैं। चाहे मैं ऐसे लिखूं या फिर चाहे मैं ऐसे लिखूं, बात एक ही है। ये और ये दोनों के दोनों स्ट्रेट चेन ही कहलाते हैं, सेम है ये दोनों के दोनों। तो कार्बन की ब्रांचिंग स्टार्ट होती है फोर्थ मेंबर से, मतलब जब चार ग्रुप आ जाएं, मतलब ब्यूटेन से ही स्टार्टिंग होती है। तो हम लोग चारों को ऐसे भी अरेंज कर सकते हैं या फिर एक ही ब्रांचिंग कर सकते हैं। तो इसी कारण से जो फर्स्ट थ्री मेंबर हैं वो कोई भी आइसोमर नहीं बनाते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं कि तुम लोग इसका आंसर कैसे लिखोगे। So isomers are those molecules which have same molecular formula but different structural formula. Example यहाँ पे दिया हुआ है। तो एक नॉर्मल ब्यूटेन और ये हो गया आइसोब्यूटेन। तो ये तुम लोग स्ट्रक्चर बना ला। The first three member of alkanes are methane, ethane, propane. In the above member of alkane, it is not possible to have arrangement of carbon atom because branching is not possible. तो इन तीनों में ब्रांचिंग पॉसिबल ही नहीं है, इस वजह से इनका आइसोमर भी नहीं बन सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain the formation of O2 molecule and sulphur molecule. तो हम लोगों को यहाँ पे स्ट्रक्चर बताना है, वो भी इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। तो हम लोग आंसर देख लेते हैं इस क्वेश्चन का। सो O2 molecule बनता कैसे है? तो देखो, ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन रहते हैं, तो एक ऑक्सीजन हो गया, इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए, one two three four five six. दूसरा ऑक्सीजन हो गया, इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए, one two three four five six. अब देखो ये आपस में इस तरीके से कंबाइन हो जाते हैं और इन दोनों का जो है ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है। तो लास्ट में ये स्ट्रक्चर बनता है वन टू थ्री फोर। इसमें चार लोन पेयर भी होते हैं। तुम लोग लोन पेयर भी दिखा देना अगर तुम लोगों को याद रहा। तो ये वाला स्ट्रक्चर तुम लोगों को बनाना था, तो इसी को हम लोग O2 molecule बोलते हैं। अब हम लोग सल्फर का देख लेते हैं। तो एक्चुअली में एट सल्फर मॉलिक्यूल आपस में कंबाइंड होते हैं। तो ये एक तुम लोगों के NCERT का इंडेक्स क्वेश्चन है। तो एट सल्फर मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन होते हैं। तो सल्फर के आउटर मोस्ट शेल में भी सिक्स इलेक्ट्रॉन रहते हैं, यानी कि उसको दो और बॉन्ड बनाने हैं। तो ये हो गया one two three four five six. उसी तरीके से वो बगल वाले कार्बन के साथ एक बॉन्ड बनाता है, one two three four five six, और ये बगल वाले के साथ भी एक बॉन्ड बनाएगा।
तो देखो इस वाले सल्फर का जो ऑक्टेट कंप्लीट हो जा रहा है 1 2 3 4 5 6 7 8, उसी तरीके से इस वाले सल्फर का भी ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। वो अभी एक इलेक्ट्रॉन इस वाले सल्फर से लेगा। तो इस तरीके से एक राउंड स्ट्रक्चर बनता है, जैसे तुम लोग यहाँ पे देख रहे हो 1 2 3 4 5 6 7 8, इसका ऑक्टेट कंप्लीट, इसका ऑक्टेट कंप्लीट। तो इस तरीके से सल्फर का स्ट्रक्चर बनता है। टोटल 8 सल्फर साथ में जुड़ते हैं और इसी को हम लोग क्राउन शेप्ड मॉलिक्यूल भी बोलते हैं, क्योंकि ना ये सर्कल में ना अनस्टेबल रहता है, तो वो खुद को इस तरीके से क्राउन शेप का कर लेता है। तो ये हो गया स्ट्रक्चर। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, state the reason why carbon can neither form C plus cation और nor C minus anion but forms covalent compound. Also state reason to explain why covalent compounds are bad conductor of electricity and have low melting and boiling point. तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि कार्बन जो है वो सी प्लस फोर कटायन बनाता क्यों नहीं है। अब देखो कार्बन का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहता है वो रहता है 2 और 4। तो अगर इसको ऑक्टेट अपना कंप्लीट करना है तो उसके पास दो रास्ते हैं, मतलब अगर उसको स्टेबल होना है, नोबल गैस जैसे कॉन्फ़िगरेशन पाना है तो उसके पास दो रास्ते हैं। पहला कि वो 4 इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर दे। अगर वो 4 इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर देगा तो उसके आउटर मोस्ट शेल ये वाला बन जाएगा और इस पर 2 इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी हैं, तो वो हीलियम जैसा केस हो जाएगा। हीलियम के आउटर मोस्ट शेल में 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं। बट पता है ना कि 4 इलेक्ट्रॉन लूज़ करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहता है, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी वाला प्रोसेस रहता है। देखो पहले कार्बन के पास 6 प्रोटॉन थे, 6 इलेक्ट्रॉन थे और 6 न्यूट्रॉन थे। अब वो 4 इलेक्ट्रॉन लूज़ कर दिया तो अब इसके पास 2 ही इलेक्ट्रॉन बच गए। अब 2 इलेक्ट्रॉन है किसी एलिमेंट में और ये 4 प्रोटॉन है, तो पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो गए, तो इसीलिए पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो गया, नेगेटिव चार्ज कम हो गया, तो ये काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल कंडीशन होती है और 4 इलेक्ट्रॉन को लूज़ करना काफ़ी मुश्किल है, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी लगता है। तो इसीलिए कार्बन ये वाला पाथ फॉलो नहीं कर पाता है। तो कार्बन 4 इलेक्ट्रॉन को लूज़ करके, 4 इलेक्ट्रॉन को लूज़ करके सी प्लस फोर कटायन नहीं बन सकता है। देखो अगर कोई भी एक इलेक्ट्रॉन लूज़ करता है तो उस पर 1 पॉजिटिव चार्ज आता है, कार्बन 4 इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो उस पर 4 पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो इसी को सी प्लस फोर कटायन बोलते हैं। तो कार्बन ये नहीं बन सकता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी लगती है। अब दूसरा केस देख लेते हैं। तो दूसरा केस ये बनता है कि कार्बन ऐसा करे ना कहीं से 4 इलेक्ट्रॉन ले ले, तो अगर वो 4 इलेक्ट्रॉन ले लेगा तब उसके आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, तब वो स्टेबल बन जाएगा, तब वो नियॉन जैसा बन जाएगा। बट ये भी काफ़ी अनस्टेबल वाली कंडीशन रहती है क्योंकि 4 इलेक्ट्रॉन कहीं से लेना उसमें भी बहुत ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड रहती है, तो इसलिए कार्बन ये भी नहीं कर सकता। तो इसलिए कार्बन 4 इलेक्ट्रॉन कहीं से लेके C four, C minus four anion भी नहीं बन सकता। देखो एक इलेक्ट्रॉन आता है तो एक नेगेटिव चार्ज आता है, चार इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं तो चार नेगेटिव चार्ज, तो कार्बन ये भी नहीं बन सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था why covalent compound are bad conductor of electricity. तो ये हम लोग पहले पढ़ लिए हैं कि इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं रहते हैं, फ्री आयंस नहीं रहते हैं, इस वजह से वो बैड कंडक्टर हैं। सेकंड था have low melting and boiling point, तो इस ये भी हम लोग पहले कर चुके हैं क्योंकि इनके अंदर जो weak intermolecular force of attraction रहता है, तो वीक फोर्स रहता है, इस वजह से इनमें लो मेल्टिंग और लो बॉइलिंग पॉइंट होता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तुम लोग अच्छे से याद कर लोगे। सो, यहाँ पे पूरा का पूरा आंसर दिया हुआ है, जो भी मैंने बताया सब अच्छे से लिखा हुआ है, तो तुम लोग इसको ज़रूर से पढ़ लेना वीडियो पॉज करके। तुम लोगों को इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का नाम है MSPKnowledge ऑफिशियल। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है why are organic compounds are called hydrocarbons? Write the general formula for homologous series of alkane, alkenes, alkyls and also draw the structure of first member of each series. तो यहाँ पे हम लोगों को बताना है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड को हम लोग हाइड्रोकार्बन क्यों कहते हैं। तो इसका रीज़न है ऑर्गेनिक कंपाउंड में ज़्यादातर हाइड्रोजन और कार्बन रहते हैं, इसीलिए हम लोग उनको हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। सेकेंड था write the general formula of homologous series of alkane और अल्कीन और अल्काइल का। देखो होमोलोगस सीरीज़ क्या होती है? होमोलोगस सीरीज़ कुछ नहीं, बस पहले और दूसरे मेंबर के बीच में सी एच टू का डिफरेंस होना चाहिए, इसी को हम लोग होमोलोगस सीरीज़ बोलते हैं। तो हम लोगों को अल्केन और अल्कीन और अल्काइल का बताना है। तो देखो फर्स्ट मेंबर ऑफ अल्केन क्या होता है? मीथेन, सी एच फोर। तो इसका होमोलोगस सीरीज़ क्या होगा? उसका नेक्स्ट मेंबर बस कुछ नहीं, हम लोगों को सी एच टू ऐड कर देना है, तो ये हो जाएगा सी टू एच सिक्स। उसी तरीके से आने वाला अगला मेंबर क्या होगा? सी थ्री एच एट, बस सी एच टू ऐड ही तो करना है। उस तरीके से अगला मेंबर सी फोर एच टेन। तो और भी तुम लोग कई सारे बना सकते हो। तो ये हो गई अल्केन की होमोलोगस सीरीज। अल्केन के फर्स्ट होमोलोगस मेंबर का क्या नाम है? वो रहता है मीथेन, मीथेन। सेकंड है अल्कीन की फर्स्ट होमोलोगस सीरीज क्या होगी? तो सबसे पहली बात, अल्कीन कब शुरू होगा? तो अल्कीन शुरू होता है जब दो कार्बन हो। इसका फर्स्ट मेंबर मीथेन नहीं होता है, ठीक है, फिर मिथीन नाम का कोई चीज़ नहीं होता है, मिथीन नाम का कोई चीज़ नहीं होता है, क्योंकि तुम लोगों को डबल बॉन्ड बनाना है तो एटलीस्ट दो कार्बन तो होने चाहिए, तभी तो डबल बॉन्ड बनाओगे। अगर तुम लोगों को एक रेस में फर्स्ट आना है तो कम से कम दो लोग तो दौड़ने चाहिए, तभी तो तुम फर्स्ट आओगे। अकेले दौड़ के तो तुम लोग फर्स्ट नहीं आ सकते ना। उसी कारण से इसका अल्कीन का जो फर्स्ट मेंबर रहता है वो रहता है इथीन।
तो ये याद रखना, ये बच्चे मिस्टेक करते हैं तो तुम लोग ये अच्छे से याद रखना। तो इसका फॉर्मूला कुछ ये हो जाएगा, अगर मैं इसका फॉर्मूला लिखूँ तो ये हो जाएगा C two H four. Next member हो जाएगा C three H six, next member C four H eight, फिर next member C five H ten. तो तुम लोग आगे भी लिख सकते हो। थर्ड था अल्काइल की, तो ऑफकोर्स यहाँ पे भी जो शुरू होता है वो इथाइल से शुरू होता है। क्यों? क्योंकि एटलीस्ट दो कार्बन तो चाहिए तुम लोगों को ट्रिपल बॉन्ड बनाने के लिए। तो इसका जो फर्स्ट मेंबर हो जाता है वो हो जाता है सी टू एच टू। उसके बाद जो नेक्स्ट मेंबर हो जाता है, बस तुम लोगों को क्या करना है, सी एच टू ऐड कर देना है। तो सी थ्री एच फोर, फिर सी फोर एच सिक्स, फिर आगे C five H eight. So question में ना जनरल फार्मूला पूछा गया था कि जनरल फार्मूला क्या होता है। तो अल्केन का जो जनरल फार्मूला रहता है वो रहता है C N H two N plus two. तो देखो सारे के सारे अल्केन हैं वो इस फॉर्मूले में बैठ जा रहे हैं। एन हो गया नंबर ऑफ कार्बन। अल्कीन का जो फॉर्मूला रहता है वो रहता है C N H two N, यही रहता है। और अल्काइल का रहता है C N H two N minus two. तो ये तुम लोग याद कर लोगे, ये तीनों के तीनों फॉर्मूले तुम लोगों को याद होने चाहिए। अब देखो इसके मैं फर्स्ट मेंबर का नहीं स्ट्रक्चर बना रही हूँ क्योंकि मैंने पहले बना रखा है, ठीक है। अभी इसी वीडियो में हम लोगों ने इथीन और इथाइल का स्ट्रक्चर देखा था, मीथेन का हम लोगों ने नहीं देखा था, तो मीथेन का मैं बना दे रही हूँ। तो ये हो गया मीथेन का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे हाइड्रोजन हो गया, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ, और हमारे मीथेन का जो है इस कार्बन का भी ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है। सो ये हो गया मीथेन का स्ट्रक्चर। आई होप तुम लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are covalent compound, why they are differ from ionic compound, list three characteristic. तो हम लोगों को बताना है कि कोवलेंट कंपाउंड क्या होते हैं और वो आयोनिक कंपाउंड से डिफरेंट क्यों करते हैं, और कोवलेंट कंपाउंड की हम लोगों को तीन कैरेक्टरिस्टिक्स भी बतानी है। सो कोवलेंट कंपाउंड क्या होते हैं? ऐसे कंपाउंड जो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से मिले बने उन्हीं को हम लोग कोवलेंट कंपाउंड बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है। पर आयोनिक कंपाउंड, आयोनिक कंपाउंड में इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग नहीं होती, बल्कि पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसफ़र हो जाता है। देखो जैसे हाइड्रोजन, ये मैं एग्जांपल लूँ तो इस वाले हाइड्रोजन पे इन दोनों हाइड्रोजन का हक है, मतलब इस ये दो इलेक्ट्रॉन है, इस पे इस वाले हाइड्रोजन का भी हक है और इस वाले हाइड्रोजन का भी हक है। बट आयोनिक कंपाउंड में क्या होता है कि जैसे मान लो NaCl है, तो Na एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है और बन जाता है Na प्लस. यहाँ पे पूरा का पूरा एक इलेक्ट्रॉन लूज हुआ है और वो इलेक्ट्रॉन क्लोरीन ले लेता है, मतलब वो जो इलेक्ट्रॉन था जो इसने लूज किया वो इलेक्ट्रॉन क्लोरीन ले लेगा और बन जाएगा NaCl माइनस. आपस में ये दोनों कंबाइन होके NaCl बना लेंगे।
तो आयोनिक कंपाउंड में पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन का जो है वो ट्रांसफ़र होता है, बट कोवलेंट कंपाउंड में शेयरिंग होती है। तो थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स भी हम अब हम लोग देख लेते हैं। So covalent compound are those compound which are formed by sharing of valence electron between atoms. Hydrogen molecule is formed by mutual sharing between two hydrogen atom. तो तुम लोगों को इसका एग्जाम्पल भी तुम लोग ज़रूर लिख देना, अगर हो सके तो ये वाला डायग्राम भी बना देना, थोड़ा अच्छा लगेगा। सेकंड था उन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। तो ionic compound are formed by complete transfer of electron from one atom to another, जैसे NaCl में था। अब तीन कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं कोवलेंट कंपाउंड की। तो पहला, they are generally insoluble, less soluble in water but soluble in organic solvent. Second, they have low melting and low boiling point. They do not conduct electricity as they do not contain ion. और चौथा कि they are volatile in nature. Volatile मतलब वो सैनिटाइज़र वाला, सैनिटाइज़र को अगर हाथ में रखो तो बहुत जल्दी उड़ जाता है और थोड़ा ठंडा ठंडा लगता है। सो वॉलेटाइल मतलब कि वो ईजिली इवेपोरेट हो जाता है। तो आई होप तुम लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पॉज करो, ये पूरा का पूरा एक बार पढ़ लो। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the functional group present in the following compound. तो मैंने सोचा कि एक फंक्शनल ग्रुप वाला क्वेश्चन भी रख लेते हैं, अगर बाई चांस एग्जाम में आ गया तो। तो बस तुम लोगों को फंक्शनल ग्रुप समझाने के लिए मैंने यहाँ पे ये रखा है। तो ये जो फंक्शनल ग्रुप है सी डबल ओ एच, इसको हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड बोलते हैं। तो ये हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड। ये वाला जो ग्रुप है ओ एच, इसको हम लोग अल्कोहल बोलते हैं। तो ये हो गया अल्कोहलिक ग्रुप। और इस वाले को सी एच ओ, इसको हम लोग एल्डिहाइड बोलते हैं। तो ये हो गया एल्डिहाइड कंपाउंड। और ये ब्रोमीन हो गया, फिर क्लोरीन हो गया, या फिर आयोडीन हो गया, या फिर फ्लोरीन हो गया, ये ग्रुप 17 के एलिमेंट है ना, तो इनको हम लोग हेलोजन बोलते हैं। तो ये ग्रुप हो गया हेलोजन। और ये सी डबल बॉन्ड ओ है, इसको हम लोग कीटोन बोलते हैं। तो ये हो गया कीटोनिक ग्रुप। तो बस इतना तुम लोगों को जानना था। और अगर नाम की बात आ गई तो इसको हम लोग इथेनोइक एसिड बोलते हैं, इसको हम लोग प्रोपेनॉल बोलेंगे, लास्ट में ओ एल लगा देते हैं। इसको हम लोग इथेनॉल बोलेंगे, इथेनॉल लास्ट में ए एल लग जाता है, एल्डिहाइड में लास्ट में ए एल लग जाता है। ये हो जाएगा ब्रोमो इथेन। हेलोजन को ना हम लोग आगे लगाते हैं, तो B R for bromo, chlorine के लिए क्लोरो, आई के लिए आइडो और एफ के लिए फ्लोरो वर्ड यूज़ करते हैं। तो इसका नाम हो जाएगा ब्रोमो इथेन। और कीटोन के लास्ट में हम लोग ओ एन ई लगाते हैं नाम में, तो ये हो जाएगा 1 2 3 4, 4 कार्बन है, तो इसका नाम हो जाएगा ब्यूटेनोन। सो आई होप तुम लोगों को ये अच्छे से समझ में आ गया होगा, इससे ज़्यादा तुम लोगों को नहीं जानना है।
तो इसी के साथ हम लोगों ने कार्बन कंपाउंड के Most Important Question कर लिए। बस तुम लोग इस वीडियो को अगर समझ में नहीं आया तो तुम लोग दोबारा देख लेना। जितने भी मैंने क्वेश्चन करवाए वो इनफ है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। तुम लोगों को पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा या फिर मैं लिंक डाल दूँगी प्रॉपर डिस्क्रिप्शन में। और हाँ, ऐसे ही कंटेंट चैनल पे डलते रहेंगे, इवन स्ट्रेटेजी वीडियोस भी आने वाले हैं, तो मेक श्योर कि तुम लोग सब्सक्राइब करके बैठे हुए हो। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।